हेलो फ्रेंड्स, कुछ ऐसे फ्रेजेस हैं, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिसे हम सबों को जानना बहुत जरूरी है, है ना। और यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह जानना तो बहुत जरूरी है। तो आइए देखते हैं क्या है ये सब। पहला है mob lynching. Everyone knows this. Mob का मतलब होता है गुस्साई हुई भीड़, और मॉब लिंचिंग का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति को या लोगों को गुस्साई हुई भीड़ के द्वारा पीट पीट कर मार देने की प्रक्रिया को मॉब लिंचिंग कहते हैं। Okay, act of killing, beating the people by mob illegally, it is illegal act. Okay, it is unsocial and illegal act. उसके बाद आते हैं, देखते हैं हम लोग Eveteasing. What is eve teasing? It's very common that we always listen. Eve teasing को कहते हैं महिलाओं के ऊपर होने वाला सार्वजनिक दुराचार, यानी जब कोई महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ, औरतों के साथ सार्वजनिक रूप से छेड़छाड़ करता है तो इस एक्ट को हम Eveteasing कहते हैं। So act of molestation of girls, female, women, ladies publicly in a public place, this is known as eve teasing. It is an act. Okay, third देखते हैं हम लोग brain drain. What is brain drain? This is also very common, asked in an interview and in competitive exam also. Brain drain क्या होता है? This is called प्रतिभाओं का पलायन। प्रतिभाओं का पलायन का मतलब migration of the intellectual people from one place to another. अगर मैं इंडिया में पढ़ा लिखा, मैं एक कोई बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन गया, मैं बहुत बड़ा डॉक्टर बन जाता हूं और मुझे किसी दूसरे देश ने ऑफर दिया कि मेरे देश में आ जाओ, मेरे लिए काम करो, मैं ज़्यादा पैसा दूंगा, मैं चला जाता हूं वहां। This is called brain drain. Brain drain मतलब प्रतिभाओं का पलायन। Migration of intellectual people from one place to another is called brain drain. Okay, उसके बाद हम लोग देखते हैं, बहुत ही कॉमन है, couch potato. What is couch potato? Yeah, it's very common that you can utilize and you can use in your conversation also. Couch potato is a man who sits without moving, without moving his body and body parts. बिना हिले डुले बैठने वाले व्यक्ति को हम लोग काउच पोटैटो कहते हैं। जब बच्चे टीवी देखते हैं, जब आप क्रिकेट मैच देखते हो तो आप चुपचाप आप देखते रहते हो, आप हिलते नहीं हो, मूव नहीं करते हो। जब भी कोई व्यक्ति बैठता है बिना हिले डुले, that he और she is called couch potato. Okay, और फिर मैं देखता हूं ब्रेन चाइल्ड। ये ब्रेन चाइल्ड क्या है? ब्रेन चाइल्ड का मतलब हुआ किसी व्यक्ति की अपनी योजना, खोज या विचार। जब आप किसी चीज को इन्वेंट करते हैं, डिस्कवर करते हैं, तो वो आपका अपना ब्रेन चाइल्ड होता। जब आप किसी आइडिया को आप इजाद करते हैं, कोई आपका अपना नया विचार होता है, तो आपका वो ब्रेन चाइल्ड हो जाता। जैसे gravitation is brain child of Newton, है ना, सिंपल है। और buoyancy is the brain child of Archimedes. Archimedes ने इसको सोचा था। सो, आने वाले वीडियोस में फिर आपको ऐसी जानकारी मैं देता रहूंगा। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।